हलो फ्रेंग चेज सिक रसना उश्टी सिंगार छेनल में आप सबका स्वागत है आज हम बनाएंगे गादी जी के माला जी मल्टी कलर के माला जी है ब्ल्लू कलर, यलो, रेड, ग्रीन, पिंक, पेरड और ओरंज कलर, वाइट कलर के मोटी और ये लंबे वाइट कलर के मोटी नीडल और कोटन का धागा है ये वाइट हलो फ्रेंड अब माला जी बरना स्टार्ट करें उनसे पहले मैं आज आपके शाहत एक बात शेयर करने वाले हूँ मुझे कमेंट मिली है कि आप जो शिंगार में पदक यूज करते हैं मोती यूज करते हैं वो कहां मिलता है उसकी प्राइस किया है तो मैंने सोचा आज मैं आपकी हेल्प कर दू ये पदक और ये मोती के लिए मैंने अपना और सेप नमबर शेयर किया है आप उस नमबर पर मैं कॉंटेक्ट करें इसे और भी कहीं सारे पदक हैं डिजाइन है इस ठाकोजी को बहुत सुंदर लगेगे जब ये मालाची दो रहेंगे मैंने आगे भी वीडियो अप्लोड किया है उस वीडियो में से भी आपको माटीरियल या कोई भी चीज की हैप चाहिए तो आप इस व माला जी बनेना स्टार्ट करते हैं अब माला जी बनेना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमें तिन औरंज सबार देता है फिर ग्रीन कलर के तीन मोती अब तीन वाइट कलर के अब तीन मोती ब्लू कलर के तीन यलो कलर के तीन मोती ब्लू कलर के तीन मोती ब्लू कलर के और तीन मोती पिंक कलर के तीन मोती ब्लू यलो रेड़ पर्ट और पिंक मोती अब हमें यह वाइट मोती लेना है इस तरह और तिन ब्लू कलर के मोती तिन मोती ब्लू कलर के अब हमें यह वाइट मोती यह बड़ा उसमें से रिटन लेना है इस तरह यह पिंक मोती यह पेला उसमें से रिटन लेना है इस तरह अब हमें डोपिंग और तिन पेलट मोती और यह जो जेड़ मोती है उसमें से लेना है तिन ग्रीन मोती छोट पेलत मोती छोड़के तो यह जे ड्रेड मोती हो उसमें से लेना है अब अब हमें दो रेड मोती और तीन यल्लो मोती तीन यल्लो मोती यह जो ब्लू मोती है उसमें से लेना है यह ब्लू मोती में से अब हमें दो ब्लू मोती और तीन वाइट मोती तीन वाइट मोती और यह ग्रीन मोती है उसमें से लेना है अब दो ग्रीन और तीन ओरेंज और यह जो पहला मोती है उसमें से लेना है इस तरह अब हमें पांच मोती और यह जो दो मोती छोड़के तीसरा और यह उसमें से लेना है अब तीन ग्रीन मोती और दो वाइट और यह वाइट मोती है उसमें से लेना है बीच का अब तीन ब्लू मोती और दो यलो मोती और यह यलो मोती है विच का उसमें से लेना है यह लास्ट यलो तीसरा यलो मोती है उसमें से अब हमें तीन ग्रीन मोती और दो पैरट मोती और यहां पे तीसरा पैरट मोती है उसमें से लेना है तीन पिंक मोती तीन पिंक मोती और यह क्वाइट मोती और यह क्वाइट मोती और तीन ब्लू मोती तीन ब्लू मोती अब यह वाइट मोती में से और यहां पे पहला पिंक मोती है उसमें से रिटन लेना है इस तरह अब दो पिंक और तिन पेरट और यहाँ पर रेड मोती है उसमें से पहला रेड हर बार हमें पांच मोती लेने है और यह जो बिच का मोती है दो मोती यहाँ और दो यहाँ छोड़ के बिच का मोती उसमें से लेना है दो रेड मोती और तीन येलो मोती फिर ये ब्लू मोती है उसमें से लेना है अब दो ब्लू और तीन वाइट और ग्रीन मोती में से अब दो ग्रीन और तीन पैर और यहाँ पर दो मोती छोड़के ये तीसरा मोती है उसमें से लेना है अब खांच मोती औरेंज और ये तीसरा औरेंज है उसमें से अब दो ग्रीन तीन ग्रीन और दो वाइट वाइट तीसरा वाइट है उसमें से अब तीन ब्लू और दो येलू और ये लास्ट येलू में से तीसरा येलू मोती है उसमें से और तीन रेंज है और यृट् और दो पेरट और ये तिसरा पेरट है उसमें से अब तिन पिंक एक बड़ा वाइट मोती और तिन ब्लू मोती ये वाइट मोती और पिंक मोती में से दो पिंक और तिन ग्रीन पेरट मोती और ये पेरट है उसमें से अब दो रेड मोती और तिन यलो और यहां पे ब्लू मोती है बिच का उसमें से और दो ब्लू और तिन वाइट आउट और ये वाइट ग्रीन मोती में से दो ग्रीन और तीन ओरेंज ये दो मोती छोड़के यहां पर पहला मोती है उसमें से पांच ओरेंज मोती ये तिसरा ओरेंज है उसमें से हर बार हमें यही मोती लेने है अब हमें यहां से दिखना है ये पांच ओरेंज फिर तीन ग्रीन और दो वाइट ये ब्लू मोती है वाइट मोती है उसमें से लेना है यहां भी हमने वाइट मोती में से लिया है इसने अब तीन ब्लू और दो ये लू और फिर ए लास्ट का है ये उसमें से लेना है यहां भी हम नई सी तरह लिया है अब तीन ये लो और दो पेरोट और यहां पर हमने तिसरे पेरोट में से लिया है तो यहां भी इसी तरह यहां हमने तीन पिंक मोती और एक वाइट मोती लिया है और तीन ब्लू मोती अब यह वाइट और यह पहला पिंक है उसमें से लास्ट का पिंक अब दो पिंक और तीन पेरोट आगे भी हमें इसी तरह मोती लेने हैं और पूरे मालाजी कंप्लीट करने हैं देखिए हमारे मालाजी बन के रेडी हैं कितने सुन्दर लग रहे हैं मल्टी कलर मालाजी आप भी अपने ठाकोजी के लिए अवश्य बनाएं और मुझे कमेंट करें आपको एमालाजी कैसे लगें जैशी गरश्ना